तो भैया जी क्या है ना कि Axis Bank के तरफ से दो कार्ड पर ऑफर चल रहा है। एक जो कार्ड है वो है न्यू क्रेडिट कार्ड और एक है ace credit card. New credit card पर जो ऑफर चल रहा है, जो ज्वाइनिंग फी है वो आपको नहीं देना पड़ेगा और जो एनुअल फी है वो भी आपको नहीं देना पड़ेगा। That means कि कार्ड जो है वो ये लाइफ टाइम फ्री, लेकिन ये लिमिटेड टाइम पीरियड ऑफर के साथ है। दूसरा जो कार्ड है वो है Axis bank ace credit card और इस कार्ड पर जो है आपको ज्वाइनिंग फी नहीं देना पड़ेगा, जीरो है। बट जो एनुअल फी है इसके बारे में भैया कुछ नहीं बताया गया है, मतलब कि सिर्फ और सिर्फ आपको ज्वाइनिंग फी ही नहीं देना पड़ेगा, जीरो है। बाकी एनुअल फी हो सकता है आपको देना पड़े। और ये भी ऑफर जो है लिमिटेड टाइम पीरियड ऑफर है। अब यहाँ पर हम इस video में जो बात करने वाले हैं वो है Axis bank ace credit card के बारे में और इसके बेनिफिट के बारे में विथ terms and condition. और ये देखने वाले हैं कि ये जो बेनिफिट के साथ terms and conditions लगाकर हमें जो परोसा जा रहा है, क्या ये हमारे लिए बेनिफिशियल है या फिर नहीं है, यही डिटेल्स जानेंगे। और अगर आप ये कार्ड लेने की सोच रहे हैं तो ये video आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट होने वाला है। बाकी शुरू करते हैं। हाँ, बाय the way मेरा नाम है Jaikant. Cashback on every transaction, इसमें आपको जो पहला मिलता है वो है five percent cashback on bill payment, यानी जैसे इलेक्ट्रिसिटी बिल हो गया, इंटरनेट बिल हो गया, गैस बिल हो गया, DTH, mobile recharge and so on. और ये सारे का बिल पेमेंट अगर आप गूगल पे एप्लीकेशन के माध्यम से करते हैं, वो भी इस क्रेडिट कार्ड का यूज करके, तो फिर आपको ये पांच परसेंट का कैशबैक मिलता है। इसी में जो दूसरा है वो है चार percent cashback on Swiggy, Zomato and Ola. इनके वेबसाइट या एप्लीकेशन का यूज करके आप अगर खाना वगैरह मंगवाते हैं तो फिर आपको चार परसेंट का कैशबैक मिलता है। और इसी में आता है तीसरा one point five percent cashback on all other spend. अब यहां पर ध्यान देने वाली बात यह है कि जो अदर स्पेंड है वो पहले दो परसेंट हुआ करता था और इसे जो है कम कर कर वन पॉइंट फाइव परसेंट कर दिया गया है। That means कि अगर आप अदर स्पेंड कर रहे हैं वो भी इनके एलिजिबल मर्चेंट कैटेगरी में आने वाले जो भी हैं, तो फिर आपको वन पॉइंट फाइव परसेंट का अनलिमिटेड कैशबैक मिलेगा। एलिजिबल मर्चेंट मतलब कि कुछ ऐसे भी मर्चेंट हैं जहां पर आपको कैशबैक नहीं मिलता है और ये अदर स्पेंड में आते हैं। और वो कौन-कौन से कैटेगरी हैं, जैसे कि utility spend done on any platform other than Google Pay. That means अगर आप गूगल पे के अलावा किसी और अदर एप्लीकेशन का यूज करते हैं बिलिंग पेमेंट के लिए, जैसे कि फोन पे हो गया, पेटीएम हो गया एंड एक्सेट्रा, तो फिर आपको ये पांच परसेंट कैशबैक यानी जो कैशबैक है वो आपको नहीं मिलेगा। तो इस बात का ध्यान रखना है कि आपको गूगल पे के माध्यम से ही बिल पेमेंट अगर आप कर रहे हैं तो आपको करना है। उसके बाद है fuel spend, EMI transaction, purchase convert EMI, wallet loading transaction, cash advance, rental payment, purchase of gold and jewellery item, insurance premium payment, education service, payment of outstanding balance, payment of card fee and other card charges. तो ये जितने भी कैटेगरी हैं ये एलिजिबल मर्चेंट कैटेगरी में नहीं आते हैं। इसके अलावा और भी अगर कोई छूट गया है तो आप यहाँ पर पढ़ के चेक कर सकते हैं। अच्छा, ये जो कैशबैक ऑन एवरी ट्रांजेक्शन है इनमें कुछ कंडीशंस भी हैं और वो कंडीशन है capped at rupees 500 per statement. That means कि जो आपका मैक्सिमम कैशबैक बनेगा वो 500 से ज्यादा आपको नहीं मिलेगा। और ये जो 500 अमाउंट है per statement cycle, that means कि प्रत्येक महीने आपका स्टेटमेंट जनरेट होता है। तो जब भी स्टेटमेंट जनरेट होगा जितना भी कैशबैक होगा, और ये कैशबैक जो है आपका 5% और 4% इन दोनों को मिलाकर है। और जो हमारा अदर स्पेंड है उस पर किसी भी तरह का कोई कैपिंग नहीं है। 1.5% जो अनलिमिटेड कैशबैक है एलिजिबल मर्चेंट कैटेगरी में जो आते हैं तो ये आपको मिलेगा। चलिए इसको जो है एग्जाम्पल से हम समझते हैं। मान लेते हैं कि गूगल पे का यूज कर कर आप जो बिल पेमेंट है, रिचार्ज वगैरह जो है वो पांच हजार रुपए का करते हैं। ये जो भी हम यहाँ पर कैशबैक कैलकुलेट करने वाले हैं ये वन मंथ का, ओके। उसके बाद स्विगी, जोमेटो, ओला इन तीनों को मिलाकर जो है आप महीने का दस हजार रुपए खर्च कर देते हैं। और फिर आता है other spend on eligible cashback category, और ये जो है पंद्रह हजार रुपए आप महीने का खर्च कर देते हैं, मतलब आपसे खर्च हो जाता है। और फिर आपका मन होता है एक फोन भी लेने का, और आप क्या करते हैं इस क्रेडिट कार्ड का यूज कर कर फोन जो है वो मंगवाते हैं। लेकिन इस बार जो आपका आ, मतलब स्पेंडिंग प्रोसेस होता है वो ईएमआई परचेज होता है, ठीक है, तो वो आपका होता है दस हजार। तो सबसे पहले हम टोटल खर्च जो है वो कैलकुलेट करेंगे कि एक महीने में मेरा टोटल खर्च कितना हुआ। तो यहाँ पर टोटल खर्च निकल के आता है चालीस हजार रुपए। अब इस चालीस हजार रुपए में मेरा कितने अमाउंट पर कैशबैक बनेगा। अब चूंकि हमने थोड़ी देर पहले आपको बताया कि ईएमआई परचेज जो है वो इनके एलिजिबल मर्चेंट कैटेगरी में नहीं आते हैं, that means कि ईएमआई परचेज पर आपको कोई भी कैशबैक नहीं मिलता है। तो ये दस हजार रुपए जो है आपके टोटल स्पेंड से माइनस हो जाएगा। उसके बाद जो अमाउंट आता है वो है तीस हजार रुपए, और ये तीस हजार रुपए जो है कैशबैक के लिए वैलिड है। तीस हजार रुपए खर्च करने पर टोटल कैशबैक कितना बनता है ये देखते हैं। पांच परसेंट ऑफ पांच हजार रुपया जो कि बनता है दो सौ पचास रुपए। चार परसेंट कैशबैक बनता है आपका दस हजार पर जो कि होता है चार सौ रुपए, और one point five percent cashback बनता है आपका पंद्रह हजार जो कि अदर स्पेंड जो हमने खर्चा किया है, और ये बन जाता है दो सौ पच्चीस रुपए। टोटल कैशबैक हमारा कैलकुलेट करके जो आता है वो है आठ सौ पचहत्तर रुपए। अब चूंकि यहाँ पर कंडीशन जो है वो अप्लाई होने वाला है, कंडीशन के मुताबिक पांच परसेंट प्लस चार परसेंट इन दोनों को मिलाकर सिर्फ पांच सौ रुपए ही कैशबैक आपको दिया जाएगा। ओके, तो पांच परसेंट का मेरा दो सौ पचास, चार परसेंट का मेरा चार सौ, टोटल हो जाता है छह सौ पचास। लेकिन छह सौ पचास नहीं मिलकर हमें सिर्फ मिलेगा पांच सौ रुपए। तो नेट कैशबैक अमाउंट हमारा होता है पांच सौ प्लस दो सौ पच्चीस is equal to सात सौ पच्चीस रुपए। एक चीज और, जो कैशबैक वगैरह होता है वो राउंड फिगर में जो है कैलकुलेट किया जाता है। फॉर एग्जांपल कि अगर कैशबैक जो है ग्यारह रुपए बीस पैसे बन रहा है तो आपको सिर्फ ग्यारह रुपए ही मिलेगा, लेकिन वहीं अगर ग्यारह रुपए पचहत्तर पैसे बन रहा है तो फिर आपको बारह रुपए दिया जाएगा। एक और चीज, काफी लोगों का सवाल ये होता है कि जो कैशबैक है वो हमें कब मिलता है, मतलब उनके क्रेडिट वॉलेट में कब ऐड होता है। देखिए, जो आपके स्टेटमेंट साइकिल जनरेट होने का दिन होता है, फॉर एग्जाम्पल कि हर महीने के पंद्रह तारीख को आपका बिलिंग स्टेटमेंट साइकिल जनरेट होता है, तो ये जनरेट होने के तीन दिन पहले यानी यानी महीने के बारह तारीख को जो कैशबैक है वो आपका यहाँ पर ऐड होता है। एंड I hope कि अब इससे रिलेटेड कोई कंफ्यूजन नहीं होगा। अगर होता है तो आप नीचे comment बॉक्स में comment करके पूछ सकते हैं। दूसरा है लॉन्च एसेस विजिट। इसमें क्या है कि आपको फोर कंप्लीमेंट्री लॉन्च विजिट मिल जाता है per calendar year at select domestic airport with your ACE credit card. यानी कुछ सेलेक्टिव डोमेस्टिक एयरपोर्ट है तो वहां पर ही आपको ये फैसिलिटी मिलेगा। पहले क्या था कि इस वाले में कोई भी कंडीशन लागू नहीं होता था, लेकिन जनता की धांधली को देखते हुए भैया बैंक बोले कि ऐसे तो भैया हम लूट जाएंगे, आ, मतलब ऐसा ऐसा तिगड़म दिमाग उमाग लगा के जो है मतलब ये लोग हमारी ले रहे हैं <laughs> तो ऐसा कुछ है। तो फिर इन्होंने जो है इसमें कंडीशन जो है वो लगा दिया। कंडीशन कुछ ऐसा है, ये जो फ्री वाला सुविधा है ये आपको तभी मिलेगा जब आप तीन महीने में पचास हजार रुपए इस क्रेडिट कार्ड का यूज करके खर्च कर दिए होंगे। ओके, फॉर एग्जाम्पल कि आपको ये कार्ड जनवरी में मिलता है और जनवरी, फरवरी, मार्च ये तीन महीने आप क्या करते हैं, खर्च करते हैं। और अगर ये तीन महीने में पचास हजार रुपए आपका खर्च होता है तो फिर चौथे महीने आप इनके जो सेलेक्टिव एयरपोर्ट हैं वहां जाइए और फ्री वाला जो सुविधा है कि मतलब फ्री में खाना पीना रहना जो भी चीज़ है वो आप फायदा ले पाएंगे। और ये प्रोसेस जो है अब चूंकि यहाँ पर क्वार्टरली मिल रहा है तो ये प्रोसेस जैसे एक बार आपने फ्री ले लिया, अब फिर से जो है आपका तीन महीने आपको खर्चा करना है और अगर पचास हजार खर्चा होता है तो फिर जाकर आप अगले महीने जो है, समझ गए ना, बाकी आप समझदार हैं। उसके बाद आता है फ्यूल सरचार्ज वेवर, जिस पर आपको वन परसेंट का फ्यूल सरचार्ज वेवर मिल जाता है। That means कि एक परसेंट का छूट। बट ये एक परसेंट का छूट जो है ये वैलिड तब होगा जब आप कम से कम चार सौ रुपए का पेट्रोल डलवाएंगे और ज्यादा से ज्यादा जो है वो चार हजार रुपए का पेट्रोल डलवाएंगे। अब अगर आप चार सौ रुपए से कम का पेट्रोल डलवाते हैं तो फिर आपको यहाँ वन परसेंट का छूट नहीं मिलने वाला, और अगर आप चार हज़ार से ऊपर का पेट्रोल डलवाते हैं ये सोच के कि एक परसेंट का छूट मिलेगा तो फिर वो नहीं मिलने वाला। साथ ही साथ इसमें एक और कंडीशन है कि maximum benefit of up to rupees five hundred per statement, यानी पर स्टेटमेंट जो है आप मैक्सिमम जो है पाँच सौ रुपए का ही छूट ले पाएंगे। कहने का मतलब भैया जी ये है कि आज के टाइम में लोग जो है वो पेट्रोल खरीद खरीद के जो है वो बेच भी रहे हैं। तो अब क्या कर रहे हैं कि क्रेडिट कार्ड से पेट्रोल उठाते हैं और भैया उसको बेचते हैं, और इस चक्कर में वो दिमाग लगाकर क्या करते हैं, चार हजार रुपए का पेट्रोल बेचे, एक परसेंट का छूट मिल गया, फिर से चार हजार रुपए का पेट्रोल बेच दिए, खरीद के लाए, चार हजार का बेचे, फिर से चार हजार का बेचे, मतलब ऐसे ऐसे करके जो है वो बेचते चले जाते हैं। और इसी चक्कर में अगर एक परसेंट के हिसाब से कैलकुलेट कर दिया जाए तो ये पाँच सौ रुपए से ज्यादा ही हो जाता है बेनिफिट, ओके छूट। तो, तो इसलिए यहाँ पर ये कंडीशन है कि मैक्सिमम जो है आप पाँच सौ रुपए तक का ही छूट ले पाएंगे। साथ ही साथ जो जीएसटी आपको पेट्रोल पर लगता है वो भैया लगेगा, उसमें कोई भी रिफंडेबल वाला चक्कर नहीं है, वो देना ही होगा आपको। और जैसा कि हमने आपको स्टार्टिंग में ही कहा, जो फ्यूल स्पेंड है यानी फ्यूल पर जो आप पैसा खर्चा करते हैं इस क्रेडिट कार्ड का यूज करके, तो इस पर आपको कोई भी कैशबैक नहीं मिलने वाला। उसके बाद आता है डाइनिंग डिलाइट, इस पर आपको पंद्रह परसेंट का छूट मिलता है जो भी इनके पार्टनर रेस्टोरेंट हैं। बट इस कार्ड पर कैपिंग ये है कि आपको मैक्सिमम जो है पाँच सौ रुपए तक का ही बेनिफिट मिलेगा। और लास्ट में आता है कन्वर्ट परचेज टू ईएमआई, मतलब कि अगर आप कोई भी प्रोडक्ट परचेज करते हैं और उसकी वैल्यू पच्चीस सौ रुपए या फिर इससे ज्यादा है तो उसे आप ईएमआई में कन्वर्ट कर सकते हैं और इसके लिए आपको कॉन्टेक्ट करके ये चीज करवाना पड़ेगा। अब अगर आपको लगता है कि ये कार्ड बेनिफिशियल है तो ऑब्वियस है आपको ये जान लेना जरूरी है कि एलिजिबिलिटी क्या है इस कार्ड के लिए। आपकी एज अट्ठारह से लेकर सत्तर साल के बीच में तो आप इस कार्ड के लिए अप्लाई कर सकते हैं। डॉक्यूमेंट में आपको पैन कार्ड का photocopy, colour photocopy, pay slip अगर मांगा जाता है तो ठीक है, यानी आपको सैलरी स्लिप वगैरह जो है वो अगर मांगा जाता है तो आपको देना पड़ेगा। रेसिडेंस प्रूफ और आइडेंटिटी प्रूफ। अब देखिए आधार कार्ड जो है ये दोनों में चल जाता है, बट अगर आप अलग अलग देना चाहते हैं तो voter ID card, driving licence, passport option है आपके पास, तो जो भी है आप वो डालकर जो है अप्लाई कर सकते हैं। तो ये जो Axis bank ace credit card था इसके बारे में हमने डिटेल से जो भी चीज था वो आपको बता दिया एग्जाम्पल के थ्रू। अब अगर आपके मन में किसी भी तरह का कोई डाउट है इस कार्ड को लेके तो आप नीचे comment बॉक्स में comment करके मेरे से पूछ सकते हैं। बाकी Axis Bank के जो भी कार्ड हैं, क्रेडिट कार्ड हैं, इन पर फाइनेंस चार्ज या फिर इंटरेस्ट रेट कितना लगता है, कैसे लगता है, ये अगर आपको विस्तार से जानना हो तो भैया यहाँ पर आपको वीडियो दिख रहा होगा, इस पर क्लिक करके देख लीजिए।